Hello everyone, welcome back to my channel Parenting and Education. Recently मैंने वीडियो अपलोड किया था कि आरटीई का रिजल्ट कैसे देखें, कैसे एडमिट कार्ड को डाउनलोड करना है, RTE admission की क्या प्रोसीजर है। सो, इन वीडियो में पेरेंट्स के बहुत से डाउट थे, बहुत से पेरेंट्स को क्वेरीज है, तो आज के वीडियो में हम उन सारे क्वेरीज को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। जितने भी क्वेश्चंस पेरेंट्स को आए हैं तो हम एक एक करके सब क्वेश्चन के आंसर को सॉल्व करेंगे। आरटीई पर मैंने एक सेपरेट सीरीज बनाई है, हर एक टॉपिक को डिटेल में बात की है। उन सारे वीडियो की लिस्ट मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी या आप जाके प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। ऐसे ही और इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कीजिए। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है, आपको इन्फॉर्मेटिव लगता है, हेल्पफुल लगता है, तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए। चलो तो आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो पहला सवाल है कि आरटीई में हमारे बच्चों का नंबर तो लग गया है, लेकिन जो हमने स्कूल सिलेक्ट की थी, जो हमने स्कूल डाली थी, वो स्कूल नहीं मिली है, दूसरी स्कूल मिली है, तो क्या स्कूल चेंज हो सकती है क्या? तो इसका आंसर है नहीं। एक बार को आपने आरटीई में जो स्कूल नेम डाले हैं और एक बार आरटीई का रिजल्ट लगने के बाद जो भी स्कूल आपके बच्चों को अलॉट हुई है वही स्कूल में आपको बच्चों को एडमिशन करनी है। आप दूसरी स्कूल में एडमिशन नहीं कर सकते हैं या फिर आपको स्कूल भी चेंज करके नहीं मिलेगी। दूसरा सवाल, हमारे बच्चों का नाम वेटिंग लिस्ट में आया है तो क्या वेटिंग लिस्ट क्लियर हो सकती है क्या? तो फ्रेंड्स, इस पर मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाया है, उस वीडियो में आपको डिटेल जानकारी मिल जाएगी, लेकिन इस वीडियो में मैं शॉर्टकट में आंसर देती हूँ। सबसे पहले तो आपको स्टूडेंट पोर्टल में जाके एक वेटिंग लिस्ट डाउनलोड करनी है। वेटिंग लिस्ट का पीडीएफ फॉर्मेट ऑलरेडी दिया है, वो आपको वेटिंग लिस्ट डाउनलोड करना है। उस पर आपको देखना है कि आपके बच्चों का नंबर कौन, उसमें आपको देखना है कि आपके बच्चों का नाम किसवें नंबर में आए हैं, कौन से नंबर पे आया है। अगर आपके बच्चे का नाम स्टार्टिंग में नंबर में आता है, मीन्स 1 2 3 4 5 6 10 तक, 10 नंबर तक भी आता है, तो चांसेस है कि आपके बच्चों का वेटिंग लिस्ट क्लियर हो जाएगा। लेकिन आपके बच्चों का नाम 20, 30, 50 इस रैंक पर आया है तो वहाँ पे लेस पॉसिबिलिटी है। मीन्स अगर आपके बच्चों का नाम 10वें नंबर पे आता है और पहले के जो 9 बच्चे हैं अगर उन्होंने एडमिशन नहीं ली तो ऑटोमेटिकली आपके बच्चों का एडमिशन मिल जाएगी। इस, इस प्रकार आपके बच्चों का वेटिंग लिस्ट क्लियर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 3, आरटीई के सिलेक्शन लिस्ट में हमारे बच्चों का नाम नहीं आया है, तो इसका ये मतलब है कि आपके बच्चे का सिलेक्शन नहीं हुआ है। इनडायरेक्टली आप ऐसे भी चेक कर सकते हो, आपको स्टूडेंट पोर्टल में जाना है, एप्लीकेशन वाइज स्टेटस में आपके बच्चों का एप्लीकेशन नंबर सेलेक्ट करना है। अगर वहाँ पे अगर आपके बच्चों का एडमिशन हो सकता, अगर वहाँ पे आपके बच्चों का सिलेक्शन हो गया है तो एडमिशन कंफर्म दिखाता है। अगर आपके बच्चे का नाम वेटिंग पर है वहाँ पे वेटिंग दिखाता है। और अगर आपके बच्चों का नाम कंफर्म लिस्ट में नहीं है, अगर आपके बच्चे का नाम वेटिंग लिस्ट में नहीं है, इसका मतलब है कि आपके बच्चे का सिलेक्शन नहीं हुआ है। सो डोंट वरी पेरेंट्स, अगर इस साल आपके बच्चों का नंबर नहीं लगा है तो आप नेक्स्ट ईयर ज़रूर ट्राई कीजिए। और एडमिशन प्रोसेस कैसे है इस पर मैंने वीडियो बनाया है और इस वीडियो की भी आप ज़रूर देख लीजिए।
क्वेश्चन नंबर फोर कि आरटीई में हमारे बच्चों का नंबर लग गया कि नहीं, हम कैसे चेक करें? सो फ्रेंड सबसे पहले तो आपको आरटीई के मेन वेबसाइट पे जाना होगा। वहाँ पे आपको नीचे स्क्रॉल करके एप्लीकेशन वाइज स्टेटस में जाना होगा। आपके बच्चों का एप्लीकेशन नंबर डालना होगा। जैसे आप एप्लीकेशन डालते हो तो आपको एक आईडी पासवर्ड पूछेगा, आपको आईडी पासवर्ड डालना है। उसके बाद आपके बच्चों का एप्लीकेशन स्टेटस मीन्स आपके बच्चों का सिलेक्शन हुआ है कि नहीं, कंफर्म है कि वेटिंग है, वो आपको डायरेक्टली पता चल जाएगा। इस प्रकार आप अपने बच्चों का सिलेक्शन हुआ है कि नहीं चेक कर सकते हो। क्वेश्चन नंबर फाइव, हमारे बच्चों का नंबर आरटीई में सिलेक्ट हो गया है, उसके बाद के प्रोसीजर क्या है? सो फ्रेंड, अगर आपके बच्चों का नंबर आरटीई में कंफर्म हो जाता है तो आपको एडमिट कार्ड डाउनलोड करना है, उसके बाद आपको एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड करना है, उसके बाद आपको जो इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट लगने वाले हैं वो डॉक्यूमेंट के साथ सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म भी डाउनलोड करना है और ये सारे डॉक्यूमेंट को जाके पहले आपको वेरिफिकेशन सेंटर में जाना है, वहाँ पे आपको सारे डॉक्यूमेंट को वेरीफाई करके देन आपको जो भी स्कूल अलॉट हुई है उस स्कूल में जाके आपको एडमिशन करानी है। फिर भी आपको कोई डाउट आता है तो इस पर मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया है, वो वीडियो पर आप जाके डिटेल चेक कर सकते हो। क्वेश्चन नंबर सिक्स, आरटी के एडमिशन को लगने के लिए इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट कौन कौन से हैं? सबसे पहले तो आपको चाइल्ड का पासपोर्ट साइज फोटो और चाइल्ड के फादर का पासपोर्ट साइज फोटो चाहिए, वो भी टू कॉपीज। उसके बाद आपको चाइल्ड का आधार कार्ड और चाइल्ड के फादर का आधार कार्ड लगने वाला है। उसके बाद आपको चाइल्ड का बर्थ सर्टिफिकेट लगने वाला है। अगर आप रिजर्व कैटेगरी में आते हो तो आपको बच्चे का कास्ट सर्टिफिकेट, अगर बच्चे के पास कास्ट सर्टिफिकेट नहीं है तो उसके फादर का कास्ट सर्टिफिकेट भी चलेगा। इसके बाद अगर आप ओपन कैटेगरी में आते हो तो ओपन कैटेगरी तो ओपन कैटेगरी के लिए आपको इनकम सर्टिफिकेट लगेगा। इनकम सर्टिफिकेट में भी आपको जो इनकम है, जो आपकी ईयरली इनकम है, वो आपको लेस देन वन लाख दिखाना होगा। इसके बाद आपको एड्रेस प्रूफ चाहिए। एड्रेस प्रूफ में आप इलेक्ट्रिक बिल, रेशन कार्ड, आपका driving licence, PAN card, Aadhaar card, ये सब भी आप दिखा सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कहाँ से करना है। उसके लिए आपको आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड करना है और एडमिट कार्ड के नीचे ही कुछ स्कूलों की लिस्ट दी है, वही आपका डॉक्यूमेंटेशन, वही आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन सेंटर है। वहाँ पे जाके आपको आपके डॉक्यूमेंट साथ लेके जाना है और डॉक्यूमेंट को अच्छे से वेरीफाई करना है। डॉक्यूमेंट वेरीफाई हो जाने के बाद ही आपको स्कूल एडमिशन करानी है। विदाउट डॉक्यूमेंट को वेरीफाई करके आपको एडमिशन नहीं मिल सकती है। तो सबसे पहले तो आपको आपके डॉक्यूमेंट को वेरिफिकेशन करना है, उसके बाद ही आपके बच्चे की एडमिशन करानी है। सो फ्रेंड्स, ये सारे क्वेश्चंस मुझे पेरेंट्स ने पूछे हैं और इस वीडियो में मैंने ट्राई किया है सारे क्वेश्चन के आंसर दूँ। इसके बाद भी आपको कुछ क्वेरीज है तो आप मुझे कमेंट में पूछिए, वो भी क्वेरीज को मैं सॉल्व करने की कोशिश करूँगी। उम्मीद करती हूँ कि आज का मेरा वीडियो आपको हेल्पफुल रहा है, इन्फॉर्मेटिव लगा है, अच्छा लगा है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और प्लीज़ मेरी एक रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं एक नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Bye, take care.